दक्षिन अफ्रिका के बल्लेबाद रासी वेंडर ड्यूस एन इंजिन प्रीमियर लीग 14 में राधस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हुए नजर आएंगे उन्हें स्टार आल राउंडर बेंड स्टार्ग के स्थान पर लीग के बाकी बचे मैचों के लिए टीम में शामिल किया गया है स्टार्ग पंजाब किंग्स के खिलाफ मैच के दौरान घायल हो गए थे पंजाब के विसफोटक बल्लेबाज क्रीज गेल के कैच को लपकने के लिए डाइव लगाते समय स्टार्ग घायल हो गए थे उनकी उंगली में फ्रैक्चर है और वे इस सीजन से बाहर हो चुके है दक्षिन अफ्रीका के रासी वेंडेर्सें ड्यूसें शांदार फॉर्म में चल रहे है दाय हाथ के इस बल्लेबाज ने हाल ही में हुई पाकिस्तान के खिलाफ T20 और वन डे सीरीज में अच्छा प्रदर्शन किया था उन्होंने दो वन डे मैचों में 183 और दो T20 मैचों में 86 रन जड़े थे T20 में उनका स्ट्राइक रेट 153.57 का था हाला कि ड्यूसें के टीम से जुडने को लेकर राजस्थान का अब सब कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है तो दोस्तों आपकी क्या राय हैं इस खबर के बारे में कवेंट सेक्शन में लिखके हमें जरूर बताएं साथी वीडियो को लाइक करें अपती फ्रेंज और फामली के साथ उसे शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद